सभी को नमस्कार। Supreme court के judgement के बाद NTA ने एक notification जारी किया है, जिसके अकॉर्डिंग जो भी कॉम्पनसेटरी मार्क्स या ग्रेस मार्क्स 1563 स्टूडेंट्स को मिला था, उसे डिडक्ट कर दिया जाएगा। मतलब उनके मार्क्स से जितना भी ग्रेस मार्क्स मिला है, उसको माइनस कर दिया जाएगा, ठीक? और उन 1563 कैंडिडेट्स का री एग्जामिनेशन होगा 23 जून को, और जिसका रिज़ल्ट आएगा 30 जून को, ठीक? और Supreme court ने कहा है कि काउंसलिंग पे कोई असर नहीं पड़ेगा, काउंसलिंग वही जून जुलाई में शुरू हो जाएगी, ठीक। हाँ, NTA ने दो चॉइस रख दिया है उन 1563 कैंडिडेट्स के सामने। पहला, या तो डिडक्ट करने के बाद ग्रेस मार्क्स को निकालने के बाद जो मार्क्स बच रहा है उससे अगर कैंडिडेट्स खुश हैं, जो भी one five one five six three students हैं उनमें से जो भी खुश हो, संतुष्ट हो अपने मार्क्स से, तो वो लोग री एग्जामिनेशन उन लोग को देने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जिन लोगों को लगता है कि हाँ भाई शायद मैं अच्छा कर सकता था, तो वो लोग अपना री एग्जामिनेशन ट्वेंटी थर्ड जून को दे सकते हैं। क्लियर? और आगे की जैसी notification आती है मैं आपको क्लियर कर दूंगा। कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट। Thank you.